एक बार फिर से मेरे YouTube चैनल में आप सभी दोस्तों का स्वागत है। जैसा कि आप सभी जान रहे हैं, पूरे बिहार में बिहार जातिगत जनगणना 2022 चल रहा है, जिसमें सबसे प्रॉब्लम आपको भाग टू प्रपत्र भरने में हो रहा है। तो आज की इस वीडियो में इसको हम कवर करेंगे, आपको सटीक उपाय बताएंगे और सही जानकारी देंगे, जिससे आपका सभी प्रकार का कन्फ्यूजन दूर हो जाएगा। तो आइए देख लेते हैं। वीडियो को देखने से पहले अभी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर ले। सबसे पहले हम देखते हैं यहाँ पर क्रम संख्या जो आपको 10 तक चलेगा। वहीं आपका भवन संख्या, भवन संख्या एक, जैसे कि यह मेरा भवन हो गया, यह मेरा भवन हो गया, और इसमें आपको दिया हुआ है जीरो जीरो एक, जीरो जीरो एक में आपको मकान संख्या तीन है, एक दो तीन, ठीक है। तो इसमें आपको एक भवन में कितना मकान संख्या है, तीन है, यानी तीन परिवार रहते हैं। एक आदमी के तीन पुत्र हैं जो कि आपको तीनों अलग-अलग रहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप जीरो जीरो एक हो गया, जीरो जीरो एक हो गया, तो इसका आपको जीरो जीरो वन हो गया, इसका जीरो जीरो टू हो गया, इसका जीरो जीरो थ्री हो गया। ये आपका मकान संख्या तीन को यहाँ पर आप समझ लिए। उसके बाद इसके परिवार का संख्या है जो कि इसमें एक परिवार रहते हैं, एक परिवार रहते हैं, यानी एक आदमी के तीन पुत्र हैं, तो तीन पुत्र, बीवी और हस्बैंड और उसके जो भी बच्चे हैं रहते हैं, उसका एक परिवार हो गया। और इसमें भी आपको एक परिवार रहता है, इसमें भी एक परिवार रहता है, इसलिए परिवार संख्या में एक एक आपका हो गया। अब इसका पूछ रहा है परिवार का क्रम संख्या, तो एक एक परिवार संख्या है तो आपका क्रम भी आपका एक ही होगा। आगे इसमें हम आपको बताएंगे, जिसमें यहाँ पर आपको एक ऐसा भवन है जिसमें एक भवन है जिसमें आपको तीन परिवार रहते हैं, ठीक है। ये आपको तीन परिवार रहते हैं और तीनों का निकास द्वार एक ही है। ये आपका निकास द्वार हो गया। और यह एक आदमी के तीन बेटे हैं, तीनों भाई का शादी हो चुका है, लेकिन तीनों का कंबाइंड फैमिली है, अलग नहीं है, तीनों का रूम अलग है, लेकिन रहते हैं एक ही साथ, एक ही भवन में। तो इनका हम क्रम संख्या देंगे, जैसे पहला का एक, दूसरा का दो और तीसरा का तीन। जब आपका मकान संख्या एक रहेगा, सेम रहेगा, यानी तीनों भाई का सेम रहेगा मकान संख्या और इसका भवन एक ही होगा, तो इस परिस्थिति में इनका क्रमांक बन जाएगा। इसीलिए यहाँ पर आपको दिया हुआ है क्रमांक एक, दो और तीन। या आप स्पष्ट हो गए कि मकान संख्या आपको सेम होगा तो उसमें आपका क्रम संख्या अलग-अलग हो जाएगा, एक, दो, तीन। ठीक है, अगर इसमें आपको चार मकान रहता, एक ही भवन में चार मकान रहता, तो इसका क्रम संख्या एक, दो, तीन, चार हो जाता है। ठीक है, इस तरह इसके आगे हम चलते हैं। भवन संख्या दो में ही आपको एक और परिवार रहता है जिसमें आपको मकान संख्या आपको सेम है, लेकिन इसमें आपको दो परिवार रहते हैं। ठीक है, यहाँ पर आप देख रहे हैं, यहाँ पर भी आपका दो है, दोनों का मकान संख्या कितना है, पाँच पाँच है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं क्रम संख्या एक दो हो गया है। इससे आप स्पष्ट हो गए कि क्रम संख्या क्या होगा। जब मकान संख्या सेम होगा तो उसमें क्रम बदल जाएगा। ठीक है, दो भाई हैं तो एक दो हो जाएगा, चार भाई हैं तो एक दो तीन चार हो जाएगा, पांच भाई अगर हैं तो आपको एक दो तीन चार पाँच हो जाएगा। ठीक है, और यहाँ पर आप देख रहे हैं यहाँ पर उसमें कितना परिवार है, तो यहाँ पर परिवार संख्या दो दो रह जाएगा। और यहाँ पर भवन संख्या तीन में चलते हैं तो एक परिवार रहता है, तो एक परिवार हो गया। इसमें आपको कोई दिक्कत नहीं है। आपको परसेंटेज ग्रामीण क्षेत्र में जब आप जाएंगे तो एक ही एक परिवार संख्या होगा और एक परिवार का क्रम ज़्यादातर यही मिलेगा। लेकिन आपको शहरी क्षेत्र में जहां पढ़े लिखे व्यक्ति हैं वहां बड़े घरों में आपको एक ही साथ कंबाइंड फैमिली चलता है, जिसके वजह से उसमें आपका क्रमांक होगा। तो इस तरह आप क्लियर हो गए कि क्रम संख्या और परिवार संख्या क्या है। तो वीडियो में इतना है। वीडियो में लास्ट तक बने रहने के लिए धन्यवाद। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, वीडियो को एक लाइक अवश्य करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें इस तरह का लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए।